Danielli Davson model, ये मॉडल बहुत फेमस हुआ और इसने कई दशक तक अपना राज किया अपने इस मॉडल ने। डैनियली डॉब्सन का मॉडल जो था वो Sandwich Model था। हम सभी सैंडविच से वाकिफ़ हैं। तो दो सिमिलर लेयर के बीच में एक डिसिमिलर लेयर होती है, तो यही होती है सैंडविच। मेम्ब्रेन के मध्य में, मेम्ब्रेन के मध्य में लिपिड की बाई लेयर है। ये लिपिड की मानो लेयर, ये लिपिड की मानो लेयर, और ये फैटी एसिड की चेन है। ये एक मॉलिक्यूल है फास्फोलिपिड का, फास्फोलिपिड का ये एक मॉलिक्यूल है। ये फैटी एसिड्स हैं और ये ग्लिसरॉल का हेड है। तो ये कहा गया कि जो हेड है फास्फोलिपिड का, जो हेड है ये एक फास्फोलिपिड मॉलिक्यूल है जिसमें ये ग्लिसरॉल का हेड है, इसमें फॉस्फेट है और ये दो फैटी एसिड चेन है। जो ग्लिसरॉल का हेड है, जो हेड ग्रुप है, वो हाइड्रोफिलिक है, वो वाटर लविंग है, उसका ओरिएंटेशन, उसका अलाइनमेंट वाटर की तरफ होगा। और ये जो दोनों फैटी एसिड की चेन्स हैं ये हाइड्रोफोबिक हैं, ये वाटर को हेट करती हैं, तो ये वाटर से दूर रहेंगी। तो ये सेल है, तो ये मेम्ब्रेन में देखिए इस साइड में, अंदर की साइड में, साइटोप्लाज्म साइड में भी फ्लूइड होगा, बाहर की साइड में भी फ्लूइड होगा। तो देखिए इसलिए ग्लिसरॉल का जो ओरिएंटेशन दिखाया गया ये मेम्ब्रेन के इस सरफेस पर और मेम्ब्रेन के बाहर की सरफेस, दोनों आउटर सरफेस पर ये हेड ग्रुप का ओरिएंटेशन शो किया गया। तो उन्होंने कहा कि ये बाई लेयर का है और अपने दोनों सरफेसेस पर प्रोटीन की लेयर से कवर है। ये प्रोटीन की मानो लेयर है और ये प्रोटीन की मानो लेयर है। ये एक फिर दूसरा शुरू हो गया वो कंटिन्यूएशन में, और कह रहा है कि ये प्रोटीन लाइंड पोर है और ये पूरी की पूरी ये, ये मेम्ब्रेन देखिए शो करा, पूरी मेम्ब्रेन का जो स्ट्रक्चर है, इस मेम्ब्रेन के इतने हिस्से का जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह से है पूरा, बीच बीच में कहीं कहीं पर प्रोटीन लाइंड पोर है। बड़े काफ़ी डिस्कशन के बाद आया कि पोर है कि नहीं है, क्या है। तो फिर ये डैनियली डॉब्सन के समय में नहीं, ये डिसाइड हो गया कि नहीं इस पर पोर हैं और प्रोटीन लाइंड है। चूँकि ये हाइड्रोफोबिक है इसलिए ये हाइड्रोफोबिक, अ, पोर्शन, अ, किसी पोर की जहाँ से फ्लूइड आ जा सके उसकी लाइनिंग नहीं कर सकता था। तो ये बात निकल के आई कि नहीं, ये प्रोटीन के द्वारा लाइंड है ये पोर्स। और ये भी बताया गया डैनियली डॉब्सन के द्वारा कि ये जो प्रोटीन की मानो लेयर है वो ग्लिसरॉल के फास्फो फास्फोलिपिड मॉलिक्यूल के हेड ग्रुप से आयनिक बॉन्ड से जुड़ा हुआ, आयनिक बॉन्ड से, मतलब दोनों पर कुछ न कुछ चार्ज है। आयनिक बॉन्ड वहाँ बनता है जहाँ चार्ज कुछ होता है मॉलिक्यूल्स के ऊपर, तो उन चार्ज के द्वारा वो जुड़ जाते हैं, तो ये आयनिक बॉन्ड बना देते हैं। तो ये बात पूरी जो डैनियली Davson की निकल के आई कि मेम्ब्रेन के मिडिल में लिपिड की बाई लेयर है और लिपिड बाई लेयर अपने दोनों तरफ प्रोटीन की मानो लेयर से कवर्ड है। इधर भी देखिए कवर्ड है और इधर भी कवर्ड है, जगह जगह पर प्रोटीन लाइन पोर भी हैं।